पट्टी के साथ मुल्तानी मिट्टी का बना ये Unique Face Pack आपके चेहरे को चमकता हुआ सितारा बना देगा, बिना मेकअप के भी ग्लो करोगे। Hi everyone, welcome back to my another video. Multani mitti, I know आप सभी लगा चुके होंगे मुल्तानी मिट्टी के इतने सारे फायदे जो हैं, बालों पर, स्किन पर, जैसे मर्जी से लगाइए, बेनिफिट ज्यादा से ज्यादा आपको इसके मिलते हैं। ऑयली स्किन, ड्राई स्किन, अलग अलग स्किन टाइप के डिफरेंट डिफरेंट इंग्रेडिएंट के साथ मिलाकर चेहरे पर आप इसे यूज कर चुके होंगे। हम सभी लोग को क्लियर स्किन के साथ साथ फेस पर ग्लो और चांद जैसे चमक भी चाहिए होती है, और चांद जैसे चमक लाने के लिए मुल्तानी मिट्टी को आज एक यूनिक वे में हम लोग अपने चेहरे पर लगाने वाले हैं। और आज का ये टिप्स, ये रेमेडी आपको बैक्टीरिया, एक्ने फ्री, क्लियर और बहुत ही प्लम्पी ब्यूटीफुल स्किन अचीव कराएगा। इसके लिए आपने लेनी है पट्टी। इस तरीके से जो पट्टी होती है वो जो चोट लगने पे लगाई जाती है। पट्टी का यूज हम लोग कैसे करेंगे ये मैं आपको बताऊंगी। दोस्तों, पट्टी घाव या चोट में लगती है, लेकिन जब आप कोई फेस पैक लगाते हैं और स्किन में इसको अच्छे से एब्जॉर्ब करना चाहते हैं, फेस पैक के ज्यादा बेनिफिट्स स्किन को देना चाहते हैं, तो आप पट्टी का इस्तेमाल कर सकती हैं। पट्टी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, जिस वजह से स्किन के बैक्टीरिया को खत्म करती है, जिसमें पिंपल्स, एक्ने, मुहासे हो सकते हैं। और इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे, आपने पट्टी के दो तीन पीस इस तरीके से साइज करके कट कर लेने हैं। इन पट्टियों को आप अब साइड रख दीजिए। यहाँ पर हमने दूसरी प्रिपरेशन करनी है। इसके लिए आपको एक बॉल में दो से तीन चम्मच मुल्तानी मिट्टी चाहिए होगी। लड़कियां क्लियर स्किन के लिए मुल्तानी मिट्टी अपने चेहरे पर लगाती हैं। जिन लोगों की स्किन ऑयली होती है उन लोगों को रोज वाटर के साथ मुल्तानी मिट्टी लगानी चाहिए। ड्राई स्किन में आप कच्चे दूध के साथ मुल्तानी मिट्टी लगा सकते हैं। ये स्किन को क्लीन कर देती है और स्किन का निखार बनाए रखती है। दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी लेकर हम इसको मिक्स करेंगे रोज वाटर से। जिनकी स्किन ऑयली है वो रोज वाटर लेंगे, जिनकी स्किन ड्राई है जैसा कि मैंने आपको कहा वो लेंगे कच्चा दूध। मेरी स्किन ऑयली है तो मैंने यहाँ पर रोज वाटर लिया है। ऑयली स्किन एक्स्ट्रा ऑयल को रोज वाटर रिड्यूस करता है एंड ऑयली स्किन पर पिंपल्स जल्दी हो जाते हैं, तो ये ऑयली स्किन के पीएच लेवल को मेंटेन रखता है। ठीक कंसिस्टेंसी के लिए आप इसमें अपने हिसाब से रोज वाटर डाल दीजिए। स्किन पर हाइड्रेशन देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के लगभग कोकोनट ऑयल। आपकी स्किन अगर ऑयली है तो आप एक चम्मच ले लीजिए, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप यहाँ पे दो चम्मच ले सकते हैं। ऑयली स्किन को भी मॉइस्चराइज करने की जरूरत होती है, तभी स्किन ग्लो करती है। कोकोनट ऑयल हेल्दी ऑयल है जिसे ऑयल स्किन पर भी लगाया जा सकता है। ये त्वचा के अंदर डीप हाइड्रेशन देता है। कोकोनट ऑयल डालकर यहाँ पर हम उसको मिक्स कर लेंगे और उसके बाद आपको इसमें डालना है थोड़ा सा नींबू का रस, निखार लाने के लिए और टैनिंग को दूर करने के लिए। नींबू का रस डालकर इसको मिला लीजिए। आपने ना ही ज्यादा ये पेस्ट थिक बनाना है और ना ही ज्यादा लूज रखना है। मिक्स करने के बाद आपने लेनी है पट्टी जिसके हमने पीस किए थे और उसके ऊपर आपने ये फेस पैक, ये पेस्ट अच्छे से पूरी पट्टी में लगा लेना है, डाल देना है। पहले हम पट्टी में इसको अच्छे से लगा लेंगे, उसके बाद पट्टी को अच्छे से फैला लेंगे, खोल लेंगे। अब आप इसको लगाएंगे कैसे मैं आपको बता देती हूँ। फेस को क्लीन करने के बाद आपने पट्टी के पीस अपने फेस पर इस तरीके से लगाना है, फैला लेना है। अपने पूरे फेस को अच्छे से पट्टी से जो है कवर कर लीजिए। इससे चेहरे पर ठंडक भी फील होगी और दूसरा ये शीट मास्क की तरह स्किन पर काम करेगा और फेस पैक की गुडनेस को स्किन में अच्छे से पेनिट्रेट करेगा। जब आप पूरे फेस को अच्छे से कवर कर लेंगे तो आपने इसे अपने चेहरे पर दस मिनट रखना है और दस मिनट बाद इसे हटा लेना है, निकाल लेना है। हटाकर फेस वॉश कर लीजिए। बस ये करने के बाद आपका चेहरा लाइट की तरह चमकेगा। बिलीव नहीं है तो आप खुद इस्तेमाल करके देख लीजिए। और अगर आपको आज का वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक भी करते जाइएगा।